सुरक्षा समिति का गठन करना एक संगठित प्रक्रिया है जो संगठन के कर्मियों की सुरक्षा को बनाए रखने का एक महत्वपूर्ण उपाय है। सुरक्षा समिति का मुख्य उद्देश्य नियमित रूप से सुरक्षा परिस्थितियों का मूल्यांकन करना और उच्चतम सुरक्षा मानकों को बनाए रखना है। समिति को बनाए रखने के लिए विभिन्न विभागों के प्रतिष्ठानुसार सदस्यों को चयन करना चाहिए, जिससे विभिन्न दृष्टिकोण से सुरक्षा के मुद्दों पर ध्यान दिया जा सके। सुरक्षा समिति को निर्दिष्ट अंतरालों में बैठकों का आयोजन करना चाहिए, ताकि उसे सुरक्षा की स्थिति को नियमित रूप से मूल्यांकित करने का मौका मिल सके। सदस्यों को नियमित रूप से सुरक्षा प्रशिक्षण देना चाहिए ताकि वे सुरक्षित काम करने के लिए सक्षम हों और आपत्तियों का समानांतर निरीक्षण कर सकें। सुरक्षा समिति को आपत्तियों की जानकारी और उनका विश्लेषण करने के लिए एक प्रणाली अपनानी चाहिए ताकि आगामी में ऐसी स्थितियों से सीखा जा सके। समिति को सुरक्षा स्तर की निगरानी रखने के लिए नियमित रूप से सुरक्षा अभियंता या विशेषज्ञ को संलग्न करना चाहिए। सुरक्षा समिति के सदस्यों को सुरक्षा से संबंधित नए नियमों और मानकों की जानकारी प्रदान करने का कार्य करना चाहिए। समिति को सुरक्षा से संबंधित सुझाव देने और सुरक्षा समस्याओं का समाधान करने के लिए सक्षम होना चाहिए। सुरक्षा समिति को संगठन के कर्मियों के साथ सुरक्षा के महत्व को बढ़ावा देने के लिए सक्रियता दिखानी चाहिए।